हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 25 जनवरी 2021 और आज के the Hindu newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर बात की गई Chinese using Indian roads for trespass करके आर्टिकल है, और ये आर्टिकल बेसिकली आपको पता होगा भारत और चाइना के बीच में ईस्टर्न लद्दाख वाले रीजन में जो डिस्प्यूट है बॉर्डर को लेकर, हालांकि उसको, उसको लेकर बातचीत भी भारत सरकार या भारत की जो मिलिट्री है डिप्लोमेटिक चैनल्स के थ्रू बातचीत हो रही चाइना के साथ। नाइन्थ राउंड की जो बातचीत फिलहाल हुई, उन सब के बा-, के बीच में एक न्यूज़ आ रही है, एक वीडियो जो है आया है, और ये वीडियो किसके बारे में है? ईस्टर्न लद्दाख के पास जो भारत का एक गांव है, वहाँ के हेडमैन ने बताया कि कुछ चाइनीज जो है कहीं ना कहीं भारतीय रोड्स के थ्रू एंट्री करने का कोशिश कर रहे थे, एक एग्रेशन शो करने की कोशिश कर रहे थे, और उन्होंने जो आईटीबीपी और जितनी भी फोर्सेज है, अ, सिक्योरिटी फोर्सेज, उनको इस बारे में बताया। और इस, इन सब से शो करता है कि चाइना कितना एग्रेसिव है बॉर्डर को लेकर और भारत के एरियाज़ में घुसने की या एंट्री करने की कितनी कोशिश वो करता है। और इन सब के बीच में चाइना जो भारत पर एलिगेशन लगाता है कि भारत ने कहीं ना कहीं, अ, एंट्री करी चाइनीज टेरिटरी के, टेरिटरी के अंदर, लेकिन यहाँ पर क्लियरली दिखता है कि इस तरह के वीडियोस भी ऑलरेडी उनके पास है। हेडमैन जो है गांव के, उनके पास वीडियो है कि ये जो शो करते हैं कि चाइना का कहीं ना कहीं एग्रेशन, चाइना इलीगल तरीके से भारत के अंदर एंट्री करने की कोशिश कर रहा है और भारत की फोर्सेज, भारत के गाँव इस बारे में अलर्ट भी है और इस तरह की चीज़ें एक्सेप्टेबल नहीं हो सकती कभी भी। लगातार बातचीत हो रही है लेकिन कोई फिलहाल सॉल्यूशन नहीं है। सेकंड आर्टिकल है, सेकंड न्यूज़ कह सकते हैं, केपी शर्मा ओली जो है इस टाइम नेपाल को, नेपाल को लीड कर रहे हैं, नेपाल के प्राइम मिनिस्टर है, उनको एक्सपेल कर दिया गया वहाँ की कम्युनिस्ट पार्टी से। अब ये हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है? वहाँ पर आप देखेंगे नेपाल के अंदर रिसेंटली कई सारी चीज़ें हुई। नेपाल के पहले, पहले जो प्राइम मिनिस्टर रहे हैं पुष्प कुमार दहल प्रचंड और माधव कुमार नेपाल, इन्होंने एक्सपेल कर दिया है प्राइम मिनिस्टर, अपने ही देश के प्रधानमंत्री को अपनी पॉलिटिकल पार्टी से निकाल दिया। ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। और ये पूरा का पूरा सीन क्यों हो रहा है? नेपाल के जो प्राइम मिनिस्टर है केपी शर्मा ओली, उन्होंने रिसेंटली, अ, डिसीजन लिया था कि प्रतिनिधि सभा या लोअर हाउस को वो करेंगे भंग, डिसॉल्व करेंगे और नए सिरे से करवाएंगे इलेक्शन कंडक्ट। इसके बाद वहाँ के प्रेसिडेंट विद्या देवी भंडारी ने इस चीज़ को एक्सेप्ट किया। पूरा का पूरा सिनेरियो गया सुप्रीम कोर्ट की कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में और वहाँ पर अभी क्या इसमें डिसीजन होगा वो आने वाले टाइम में पता चलेगा। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ नेपाल जो है उन्होंने दोनों फ्रैक्शंस को सिंबल देने से मना कर दिया है और भारत के जो इलेक्शन कमीशन है उसका भी इंपॉर्टेंट रोल है सिंबल्स को डिस्ट्रीब्यूशन करने में, सिंबल को लेकर। तो यहाँ पर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया भी उतना ही इंपॉर्टेंट होगा। क्राइसिस के बारे में हमने पढ़ा कि वहाँ पर प्रतिनिधि सभा या लोअर हाउस को डिसॉल्व करने के बारे में चीज़ें हुई और नेपाल के अंदर इस तरह की चीज़ें या नेपाल में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का ना होना ये भारत के लिए थोड़ा चैलेंजिंग होने वाला है। तो नेपाल के कॉन्टेक्स्ट में भले ही ये न्यूज़ हो लेकिन ये भारत से सीधी सीधी रिलेट करेगी क्योंकि ये भारत का एक नेबरिंग कंट्री है, भारत का एक पड़ोसी देश है और भारत और चाइना के बीच में एक बफर स्टेट की तरह काम करता है। थर्ड इंपॉर्टेंट है, Chief electoral chief election commission Sunil Arora साहब, इन्होंने एक ई एपिक करके जो है पैनल को लॉन्च किया। इसमें क्या बेसिकली चीज़ें होती है उसके बारे में बताया। पहली बात उन्होंने बताया कि मॉक ट्रायल होगा रिमोट वोटिंग प्रोजेक्ट को लेकर। ई एपिक जो है इसके थ्रू आप डाउनलोड कर सकते हैं अपने फोटो आईडी कार्ड्स को। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने ये डिसीजन लिया नेशनल वोटर डे के कॉन्टेक्स्ट में। नेशनल वोटर डे कब मनाया जाता है, कब सेलिब्रेट किया जाता है, ये आप लोगों को नीचे कमेंट करना है। और 2021 के नेशनल वोटर डे की थीम क्या है वो भी आप नीचे कमेंट करेंगे। इन्होंने कहा कि रिसर्च प्रोजेक्ट पर काम किया जा रहा है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया द्वारा, जिसमें आईआईटी चेन्नई, आईआईटी मद्रास द्वारा एक ब्लॉकचेन के थ्रू रिमोट वोटिंग को लेकर डेजिग्नेटेड सेंटर्स पर काम किया जा रहा है 2020 के अंदर। इसके अलावा उन्होंने कहा कि पोस्टल बैलेट पर भी काम किया गया। ओवरसीज इलेक्ट्रोल में आने वाले टाइम में ऐसे ऐसे लोग जो भारत के सिटीजन हैं लेकिन दूसरी जगह रहते हैं तो पोस्टल बैलेट की फैसिलिटी उनको भी प्रोवाइड की जा सकती है। इनके अलावा यूनियन लॉ मिनिस्ट्री के साथ एक्टिव कंसिडरेशन जो है इसमें किया जा रहा है। नेशनल वोटर डे के सेलिब्रेशन में एक ई एपिक करके जो ये पूरा का पूरा प्लेटफॉर्म है, इसकी फुल फॉर्म है electronic version of the electoral photo ID card, ये लॉन्च किया गया है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया द्वारा। और इसको लेकर हमारे यूनियन लॉ मिनिस्टर रविशंकर प्रसाद के साथ कंसल्टेशन भी की जा रही है। यानी जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जितने भी इसमें आप देखेंगे मॉडिफिकेशन करने के बारे में बात है। हालांकि क्लियरली बताया गया कि ई एपिक के अंदर कोई भी एडिट एडिट नहीं किया जा सकता पीडीएफ में। आप इसको डिजी लॉकर में सेव कर सकते हैं या कंप्यूटर के थ्रू प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं। तो आप लोगों के लिए क्वेश्चन है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया इसके बारे में भारत के कौन-कौन से आर्टिकल जो है डिस्कस करते हैं, ये आपको नीचे कमेंट करना है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से रिलेटेड जो जो आर्टिकल्स हैं वो आप मेंशन करेंगे नीचे। जैसे आप जैसे इसमें सीक्वेंस में अगर पांच आर्टिकल है तो ऐसे लिखेंगे वन से फाइव, इस तरीके से आप नीचे कमेंट करेंगे। इसके बाद पेज नंबर सात पे ओपेड ओपेड के अंदर ये वाला जो न्यूज़ है जिसमें ड्रॉपिंग आउट को लेकर न्यूज़ है, इसको थोड़ा हम देखते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट है ड्रॉपिंग आउट। और ड्रॉपिंग आउट का मतलब क्या होता है, जो जो बच्चे स्कूल छोड़ जाते हैं। तो यहाँ पर्टिकुलर कल क्योंकि 24 जनवरी थी तो नेशनल गर्ल चाइल्ड डे था, उसके मौके पर एक ऑब्जर्वेशन किया गया कि भारत के अंदर जो गर्ल्स स्कूल के अंदर एंट्री करती है उनकी ड्रॉपिंग आउट रेट क्या है, यानी वो स्कूल कितनी लड़कियां जो स्कूल छोड़ देती है उसको लेकर एनालिसिस किया गया। इसमें बताया गया कि हिमाचल प्रदेश और दिल्ली ऐसे स्टेट हैं, दिल्ली हालांकि स्टेट नहीं है, यूटी है, लेकिन ऐसी ऐसे प्लेसेस है जहां पर ड्रॉप आउट रेट यानी लड़कियों का स्कूल छोड़ना सबसे कम है। यहाँ पर ये इंटरेस्टिंग बात है। इनके अलावा ड्रॉप आउट रेट जो है नॉर्थ ईस्ट में भी हाई है। ये अपने आप में चैलेंजिंग हो सकता है कि नॉर्थ ईस्ट माना जाता है कि इक्वलिटी को बहुत ज़्यादा बिलीव करता है और नॉर्थ ईस्ट में अगर इस तरह की चीज़ें हैं तो इस पर सीरियसली काम करने की रिक्वायरमेंट है। बिहार, झारखंड और उत्तर प्रदेश ये ऐसे स्टेट है जहाँ पर स्कूल लेवल पर, चाहे वो प्राइमरी हो चाहे अपर प्राइमरी लेवल हो, वहाँ पर यहाँ देखने को मिलेगा कि ड्रॉप आउट रेट ज़्यादा है। इनके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे इनिशियल रजिस्ट्रेशन मान लेते हैं हंड्रेड होता है, फिर प्राइमरी और अपर प्राइमरी तक जो है ड्रॉप आउट रेट बढ़ता है। इसके अलावा कैटेगरी, सोशल कैटेगरी बेसिस पर भी यहाँ पर आप देखेंगे इसमें इसमें डिफरेंस है, चाहे वो शेड्यूल्ड कास्ट हो, शेड्यूल्ड ट्राइब हो, अदर बैकवर्ड क्लासेज हो या जनरल कैटेगरी हो, इनके अलग अंदर आप देखेंगे अलग अलग क्राइटेरिया दिया, अलग अलग नंबर दिया गया है। यहाँ पर भी थोड़ा सोशल लेवल पर भी आप देखेंगे इसमें चीज़ें चेंजेस हुई है। इनके अलावा स्टेट के बेसिस पर इन्होंने एनालिसिस किया कि मेघालय के अंदर जो है मान लेते हैं हंड्रेड परसेंट रजिस्ट्रेशन हुआ है तो प्राइमरी लेवल पर eighty four point seven percent बच्चे ही या गर्ल्स जो है वो पढ़ पाते हैं, यानी इसमें जो बाकी बच गए वो कहीं ना कहीं ड्रॉप आउट है। और उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे अपर प्राइमरी लेवल पर seventy seventy six point six percent, right, इसमें ये नंबर दिया गया है। इसके अलावा ये पूरा का पूरा डेटा दिया गया है और ये जो टॉप स्टेट है यहाँ पर गोवा, तमिलनाडु, हरियाणा, दिल्ली, हिमाचल, ये आप कह सकते हैं कि इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया है एज क्योंकि ड्रॉप आउट रेट को कम से कम इन्होंने मिनिमाइज करने की कोशिश की। इनके अलावा यहाँ पर बताया गया कि डेटा जो है आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, केरला और कर्नाटका का वो अवेलेबल नहीं है। अगर केरला और इस इन स्टेटस स्टेट्स का अगर आप डेटा को देखेंगे तो ये कहीं ना कहीं आपको अच्छे ही परफॉर्मिंग में देखेंगे, क्योंकि केरला वो स्टेट है जहाँ पर एजुकेशन का लेवल जो बहुत अच्छा है और साउथ का स्टेट जो है साउथ इंडिया में एजुकेशन के मामले में नॉर्थ इंडिया से या दूसरे पार्ट जो इंडिया के हैं उसके मुकाबले में कहीं ज़्यादा उसमें इम्प्रूवमेंट है। तो ये स्टेट्स में चाहे नॉर्थ ईस्ट हो, चाहे यूपी, बिहार, झारखंड, नागालैंड, जम्मू कश्मीर, गुजरात, ये स्टेट जो हैं इनको अभी बहुत ज़्यादा काम करना पड़ेगा ताकि ड्रॉप आउट रेट जो है वो कम से कम हो। और आने वाले टाइम में क्योंकि कई सारे डेटा ये भी आए थे कि पेंडेमिक जो है सबसे ज़्यादा असर करेगी एजुकेशन पर, एजुकेशन में भी गर्ल एजुकेशन, गर्ल चाइल्ड के एजुकेशन को लेकर सबसे नेगेटिव असर जो है पेंडेमिक का हो सकता है, उसके डेटा आने वाले टाइम में पता चलेंगे। और 2021 के अंदर जनगणना भी होने वाली है, सेंसस भी होने वाला है, तो कई सारे डेटा हमारे सामने होंगे। इसके बाद पेज नंबर नाइन पे आप देखेंगे यहाँ पर बात की कि इंडिया एंड चाइना ने मिलिट्री टॉक्स को होल्ड किया। हालांकि इसके अंदर ये नाइन्थ राउंड की बातचीत हुई है और दोनों कहीं ना कहीं भारत और चाइना एक रेजोल्यूशन पर काम करने को लेकर डिसएंगेजमेंट हो, प्रॉपर एक सॉल्यूशन निकले, इसको लेकर दोनों काम करने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि ये पूरा का पूरा डिस्कशन जो है, ये डिसएंगेजमेंट का प्रोसेस है, वो कई राउंड हो सकता है, कई राउंड चल सकता है। मोल्दो के अंदर नाइन्थ राउंड की बातचीत हुई। इनके अलावा आपको पता होगा लेफ्टिनेंट जनरल पीजी के मेनन साहब इसमें लीड, एक लीड रोल में रहे। इनके अलावा मिनिस्ट्री की तरफ से नवीन श्रीवास्तव जो है एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री में एडिशनल सेक्रेटरी हैं ईस्ट एशिया के, वो भी इसके अंदर पार्टिसिपेट किए। और यहाँ पर दो मेजर जनरल भी इसके अंदर और दो ब्रिगेडियर उन्होंने भी इसके अंदर पार्टिसिपेट किया। और ओवरऑल दोनों डिसएस्केलेशन को लेकर, डिसएंगेजमेंट को लेकर, चाहे वो मिलिट्री लेवल पर हो, एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री की तरफ से हो, लगातार जो है वो काम किया जा रहा है। एक होता है डिप्लोमेटिक चैनल, डिप्लोमेटिक चैनल का मतलब होता है गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव जब उसमें पार्टिसिपेट करेंगे, और एक होता है मिलिट्री, जहां पर हमारी मिलिट्री के जो ऑफिसर्स हैं, मिलिट्री के जो मेन ऑफिसर्स हैं वो इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। इनके अलावा इससे पहले एस जयशंकर साहब द्वारा चाइना के जो वांग यी करके फॉरेन मिनिस्टर, उनके बीच में बातचीत हुई थी और दोनों ने एक जॉइंट स्टेटमेंट रिलीज़ किया था कि बॉर्डर एरिया पर फ्रंट फ्रंट लाइन पर बहुत ज़्यादा ट्रूप्स को भेजने की रिक्वायरमेंट नहीं है और रिफ्रेन करें कि इस तरह की सिचुएशन ग्राउंड पर एक तरफा जो है चेंज नहीं की जाए, ठीक है। इनके अलावा क्योंकि चाइना पर ट्रस्ट का एक बड़ा इशू रहता है, चाइना पर कोई भी देश ट्रस्ट कर ही नहीं सकता, क्योंकि आप देखेंगे एक तरफ डिसएंगेजमेंट को लेकर बातचीत है और एक तरफ फोटोग्राफ आ रहे हैं, वीडियो आ रहे हैं कि वहाँ पर कहीं ना कहीं भारतीय रोड का इस्तेमाल कर रहा है चाइना एग्रेशन को, अपने अपने एग्रेशन को शो करने के लिए। इसके बाद ये वाला आर्टिकल इस पूरे Newspaper में सबसे इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि पहली बात तो ये एक UPSC के एजुकेटर ने लिखा तो एक अलग तरीके से अप्रोच होती है। दूसरा, क्योंकि आज मंडे को जो है कई चीज़ें जैसे बिजनेस सेक्शन में कोई न्यूज़ नहीं आती, तो ये आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है। री इन्वेंटिंग इंडियन इंडियन एग्रीकल्चर को लेकर ये आर्टिकल है और इसको हम पढ़ेंगे। तो यहाँ पर इन्होंने बताया ये रूसी केस दुधात करके है, अटोप अनअकैडमी एजुकेटर लिखा गया। Like any other private enterprise it require government support, private investment and technological upgradation. यहाँ पर इंडियन एग्रीकल्चर के री इन्वेंट को लेकर जो है पूरी की पूरी चीज़ें डिस्कस की गई है। इसी चीज़ को लेकर ये आर्टिकल है कि एग्रीकल्चर सेक्टर को प्राइवेट एंटरप्राइजेज के साथ साथ गवर्नमेंट सपोर्ट, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट और टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन की रिक्वायरमेंट होने वाली है। इन्होंने बताया कि भारत जो है यूनिटी इन डाइवर्सिटी की जमी भूमि है, क्योंकि जैसे रिसेंटली हमने देखा क्रिकेट के अंदर जैसे ही गाबा के अंदर भारत ने जीता तो पूरा देश उससे खुश था। इसी तरीके से एग्रीकल्चर भी एक यूनिटी इन डाइवर्सिटी जैसी एक टॉपिक है, एक, एक इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एग्रीकल्चर जो है हमारी इकोनॉमी का एक बैकबोन है। एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर 263 मिलियन, दो मिलियन लोग जो है एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर एम्प्लॉयमेंट है इनको हासिल होता है। दुनिया की सबसे बड़ी एग्रीकल्चर लैंड जो है वो भारत के अंदर है। सेकेंड है in terms of agriculture production के मामले में, और अगले अगर आप देखेंगे पंद्रह साल के अंदर, पिछले पंद्रह सालों में एग्रीकल्चर प्रोडक्शन जो है 87 बिलियन डॉलर से चार सौ उनसठ यानी 459 डॉलर बिलियन डॉलर तक भारत में बढ़ चुका है। इनके अलावा दुनिया में नाइन्थ रैंक पर हम किसमें एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट के मामले में। इनके अलावा एग्रीकल्चर इंडस्ट्री ने ये नहीं कहा जा सकता इन सब के बावजूद कि भारत की एग्रीकल्चर इंडस्ट्री जो है वो फ्लोराइज कर रही है या कह सकती है बहुत उन्नत एक श्रेणी के अंदर, एक उन्नत कैटेगरी के अंदर आती है, क्योंकि भारत के अंदर अगर आप देखेंगे एग्रीकल्चर के डेटा को 41% पॉपुलेशन जो है वो एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर अभी भी उसमें काम करती है। और इसमें अगर आप देखेंगे जीडीपी के रोल के मामले में केवल 18% रोल जो है एग्रीकल्चर सेक्टर का जीडीपी के अंदर है। इनके अलावा आप देखेंगे पर कैपिटा इनकम जो फार्मर्स की, एग्रीकल्चर्स की है, एग्रीकल्चर सेक्टर में लगे हुए जो लोग हैं उनकी बहुत ही कम है। इनके अलावा डिसग्यूज्ड अनएम्प्लॉयमेंट, ये जो टर्म यूज़ की गई है इसको ज़रूर ध्यान रखिए कि एग्रीकल्चर सेक्टर में सबसे ज़्यादा जो है डिसग्यूज्ड अनएम्प्लॉयमेंट है, यानी ऐसी बेरोजगारी कि अगर एक, एक व्यक्ति की ज़रूरत है वहाँ पर पाँच लोग काम कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या है, प्रोडक्टिविटी लेवल जो है, productivity as compare to percentage वो बहुत ही कम है। इसका मतलब क्या है कि हमें दूसरे सेक्टर्स में जो जॉब है वो क्रिएट करनी होगी ताकि जो एक्सेस यानी जो एक्सेस ज़्यादा लोग इसमें काम कर रहे हैं जिनकी रिक्वायरमेंट कम है, रिक्वायरमेंट से ज़्यादा जो लोग काम कर रहे हैं एग्रीकल्चर सेक्टर में, उनको इकोनॉमी के दूसरे सेक्टर के अंदर शिफ्ट किया जा सके। और ओवरऑल जो है जॉब क्रिएशंस पर हमें काम करना पड़ेगा। और अगर हम हमारी इकोनॉमी को सेल्फ सफिशिएंट बनाना चाहते हैं तो हमें रूरल इकोनॉमी को सेल्फ सफिशिएंट बनाना पड़ेगा, रेजिलेंट बनाना पड़ेगा। इनके अलावा जैसे इन्होंने कई सारी चीज़ें बताई, हैंडीक्राफ्ट पर हम फोकस कर सकते हैं, food processing, MSME, skill development को लेकर हम काम कर सकते हैं। इनके अलावा कई सारी चीज़ों पर बताया गया कि इंडस्ट्रियलाइजेशन पर हम और ज़्यादा काम कर सकते हैं, जैसे पेंटिंग है, हैंडमेड शॉप्स है, वुडन टॉयज़, बम्बू प्रोडक्ट्स, इस तरह के चीज़ें जो है जिनकी डिमांड डोमेस्टिक लेवल पर, इंटरनेशनल लेवल पर बहुत ज़्यादा, उनको हम प्रमोट कर सकते हैं। इनके अलावा यहाँ पर बताया गया कि सप्लाई चेन मैनेजमेंट को लेकर और लार्ज स्केल पर मैन्युफैक्चरिंग के लिए हम काम किया जा सकता है। इसके अलावा यहाँ पर बताया गया एग्रीकल्चर सेक्टर को चार चीज़ें जो है वो कहीं ना कहीं अफेक्ट करती है, labour migration, weather system, cropping pattern और लैक ऑफ टेक्नोलॉजी, राइट। इसके बाद अगर आप देखेंगे पूरे के पूरे रीजन में रिक्वायरमेंट क्या है, टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन की रिक्वायरमेंट है, लोगों के लोगों को टेक्निक TECHNICAL जो है टेक्नोलॉजी की अपडेशन देने की ज़रूरत है। लेकिन भारत में समस्या एक और है, भारत के अंदर जो एग्रीकल्चर या जो लैंड होल्डर्स है, ज़मीन है भारत में किसानों के पास, वो बहुत ही कम है। सीमित क्यों है? क्योंकि भारत के अंदर छोटे व सीमांत, मार्जिनल और स्मॉल फार्मर जो है बहुत ज़्यादा मिलते हैं, यानी बड़े किसान जिसके पास ज़मीन बहुत ज़्यादा है वो बहुत ही कम है। तो यहाँ पर टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करेंगे, ये भी अपने आप में चैलेंज है। इसके लिए गवर्नमेंट को सपोर्ट करना पड़ेगा, प्राइवेट सेक्टर को भी कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा और कॉरपोरेट फार्मिंग जैसी चीज़ें कहीं ना कहीं एक अच्छा स्टेप हो सकती थी, हालांकि डिस्कशन इसको लेकर होना चाहिए। इनके अलावा टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन में आप देखेंगे माइक्रो इरिगेशन है, रेन वाटर रेन वाटर हार्वेस्टिंग है, बैलेंस्ड फर्टिलाइजर है, सॉइल हेल्थ है, सीड सर्टिफिकेशन है, indigenous varieties and post harvest management, इन सब को लेकर जो है लगातार डिस्कशन किया जा रहा है। और गवर्नमेंट जो एमएसपी को डिक्लेयर करती है उन सबको भी कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट इसका पूरा का पूरा रोल होने वाला है। तो ये पूरे की पूरी चीज़ें हैं इसको लेकर, और सेम चीज़ें लास्ट में ही बताई गई है कि गवर्नमेंट सपोर्ट, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट और टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन की रिक्वायरमेंट है। इसीलिए क्योंकि एग्रीकल्चर सेक्टर इस टाइम सबसे ज़्यादा न्यूज़ में है और एग्रीकल्चर एक इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट है पूरी इकोनॉमी के पिलर का, और भारत जैसी इकोनॉमी में क्योंकि 41% जो है वो हमारी पॉपुलेशन अभी भी एग्रीकल्चर सेक्टर में लगी हुई है। तो ये कुछ चीज़ें थी काफ़ी इंपॉर्टेंट। इनके अलावा यहाँ पर एक फर्टिलाइजर को, को टर्म करके एक वर्ड यूज़ किया गया, तो UPSC ने एक बार सवाल पूछा भी था, फर्टी इरिगेशन करके एक वर्ड यूज़ किया गया था। तो इस तरह के वर्ड्स को ज़रूर ध्यान रखिएगा, इस तरह के वर्ड्स इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर जो डिसग्यूज्ड अनएम्प्लॉयमेंट है इसको जो है आप नोट डाउन कर लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। टाइप्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी के प्रकार जो होते हैं उसमें सवाल कई बार इस तरह के पूछे गए हैं, पूछे जा सकते हैं। इसके बाद पेज नंबर टेन पे, पेज नंबर टेन पे यहाँ पर पहले बताया गया कि million shots in under a week, यानी एक वीक के अंदर पूरी दुनिया के अंदर वैक्सीनेशन का जो प्रोग्राम चल रहा है पूरी दुनिया में वो कंटिन्यू है। और यहाँ पर थर्टी वन थाउजेंड से ज़्यादा नब्बे दिन भी हमारे यहाँ पर वैक्सीनेशन किया गया फ्रंटलाइन वर्कर को, या हेल्थ केयर वर्कर आप बोल सकते हैं। इनके अलावा आप यहाँ पर देखेंगे काउंटिंग द डोजेज करके आर्टिकल ये दिया गया है। US, China, UK, Israel, UAE, Germany, India, यहाँ पर बताया गया कितने डेटा को, कितने लोगों को वैक्सीनेट किया गया। हालांकि भारत अभी बहुत पीछे है, लेकिन क्योंकि भारत का जो वैक्सीनेशन प्रोग्राम अभी शुरू शुरू हुआ है 16 जनवरी से, तो आने वाले टाइम में जब पहला फेज़ कंप्लीट हो जाएगा तो हमारी वैक्सीनेशन यानी 30 मिलियन तक हम पहुंच जाएंगे, 3 करोड़ लोगों तक वैक्सीनेट हम कर देंगे, तो हमारा जो नंबर है वो राइज होना स्वाभाविक है। क्यों? क्योंकि हमारी पॉपुलेशन एक तो बहुत बड़ी है, दूसरा क्या है कि हम जो है वो आ, ये केवल इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन की परमिशन हमने दी है। पहले लेवल में हेल्थ केयर वर्कर, फिर फ्रंटलाइन वर्कर और फिर सीनियर सिटीजन, हमने एक पॉलिसी है उसके लिए प्रॉपरली बनाई है कि हम किन लोगों को पहले वैक्सीनेट करेंगे, ठीक है। इसी चीज़ को लेकर बताया गया। और नंबर ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है कितने लोगों को नब्बे दिन जो है उसमें वैक्सीनेट किया गया, उसकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। इनके अलावा एक वर्ड जो ये ज़रूर ध्यान रखना, ए ई एफ आई करके एक वर्ड जो न्यूज़ बार बार में आ रहा है, ये एडवर्स है, एडवर्स इवेंट्स फॉलोइंग इम्यूनाइजेशन, यानी इम्यूनाइजेशन के बाद उसका किसी को एडवर्स इंपैक्ट देखने को मिल रहा है, तो उसको लेकर ये वर्ड यूज़ किया गया। इसी पेज पे लास्ट में आप जाएंगे, यहाँ पर आप देखेंगे Sundarban is home to 428 species of bird says Zoological Survey of India, यानी जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने एस्टिमेट किया है कि सुंदरबन एक इंपॉर्टेंट है, 428 वहां पर स्पीसीज देखने को मिली बर्ड्स की, राइट। तो सुंदरबन के बारे में भी हम पढ़ेंगे थोड़ा सा, और सुंदरबन में जो मेजर स्पीसीज के बारे में यहाँ पर डिस्कस किया गया। पहली बात तो सुंदरबन टाइगर रिजर्व के बारे में यहाँ पर डिस्कस किया गया। 96 रॉयल बंगाल टाइगर वहाँ मिलते हैं, वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, रामसर साइट है। रामसर एक इंपॉर्टेंट जो है वो साइट है। ईरान ईरान में डिसीजन लिया गया था कि दुनिया भर की जो वेटलैंड है उनको उनमें से कुछ साइट्स को जो है रामसर साइट के रूप में आइडेंटिफाई हम कर सकते हैं। आप लोगों के लिए एक सवाल है, रामसर साइट भारत में इस time total number of Ramsar site कितनी है, वो आपको नीचे कमेंट करना है। जियोलॉजिकल सर्वे भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका हेडक्वार्टर भी कोलकाता के अंदर है और ये सुंदरबन वाला एरिया भी जो है पश्चिम बंगाल के अंदर पड़ेगा। तीन चार जो है यहाँ पर बर्ड्स के बारे में डिस्कस किया गया, जैसे मास्क्ड फिनफुट करके है, बफी फिश आउल है, राइट। और इनके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे गोलित हेरोन और स्पून बिल्ड सैंड पाइपर, ये तीन चार इस तरह के जो बर्ड्स हैं जो न्यूज़ में रहते हैं कई बार और जिसके बारे में particular Zoological Survey of India ने ही बताया, तो हो सकता है इनके बारे में सवाल पूछे, तो एक बार जस्ट इनको नोट डाउन कर लेना क्योंकि ये बर्ड्स की मेजर स्पीसीज में से इनको जो है वो मेंशन किया गया है यहाँ पर जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा और यहाँ पर द हिंदू newspaper के द्वारा भी, ठीक है। इनके अलावा क्योंकि सुंदरबन एक रिच एरिया है मैंग्रोव के मामले में, तो कई सारे सवाल पूछे जा सकते हैं, पॉसिबिलिटीज़ है। यहाँ पर आप देखेंगे सुंदरबन वाला एरिया जो इंडिया वाला पार्ट है और यहाँ पर बांग्लादेश का पार्ट भी है। तो सुंदरबन नेशनल पार्क जो है इंपॉर्टेंट है, बायोडाइवर्सिटी के लिए भी इंपॉर्टेंट है और ओवरऑल कई सारे स्पीसीज़ के लिए पॉपुलर ये जगह है। तो इसको ज़रूर आप इस तरह की मैपिंग करते रहिए। मैक्सिमम ये मैप थोड़ा कट हो रहा है क्योंकि इंटरनेट का एक इश्यूज़ है, लेकिन यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे ये वाला एरिया पर्टिकुलर सुंदरबन वाला, ठीक है। इसके बाद वर्ल्ड सेक्शन के अंदर बात की गई है। वर्ल्ड सेक्शन के अंदर कई सारी चीज़ों के बारे में डिस्कशन किया गया, जैसे यूएस ने सपोर्ट किया किसको, ताइवान को। ताइवान और चाइना के बीच में इश्यू जो चल रहा है और चाइनीज़ इनक्यूरिजन यानी चाइनीज़ फोर्सेस कोशिश कर रही है कि जो जो ताइवान का एक एक आइलैंड है वहाँ पर एंट्री करने की कोशिश कर रही है। तो जो अमेरिका ने उनको पहले भी कहा था कि ए, वहाँ पर कहीं ना कहीं इस तरह की चीज़ें न करें और ताइवान के एयर DEFENCE सिस्टम को कहीं ना कहीं कोशिश कर रहे हैं वो एंट्री करने की वहाँ पर, और ताइवान द्वारा जो मिसाइल डिप्लॉय की गई थी पूरे के पूरे सिस्टम को मॉनिटर करने के लिए, यूएस ने जो है बीजिंग को कहा था कि इस तरह की चीज़ें मत करिए, मिलिट्री, डिप्लोमेटिक और इकोनॉमिक प्रेशर जो क्रिएट मत करिए ताइवान के अगेंस्ट, और ये कहीं ना कहीं जो एक पीसफुल रेजोल्यूशन होना चाहिए, पीसफुल चीज़ें होनी चाहिए, उसको कहीं ना कहीं डिस्टर्ब करेगा। और साउथ चाइना सी में जो आप एग्रेशन शो कर रहे हैं ये किसी भी सूरत में एक्सेप्टेबल नहीं होने वाला है। इनके अलावा यूएसएस थियोडोर रूजवेल्ट करके उन्होंने भेजा अपना एयरक्राफ्ट कैरियर, और उनको उन्होंने कहा कहीं ना कहीं हम इंश्योर करेंगे फ्रीडम ऑफ द सीज और बिल्ड करेंगे partnership from partnership that foster maritime security को लेकर ये बात की गई है। यानी यूएस सपोर्ट कर रहा है ताइवान को, ताइवान को इसलिए सपोर्ट नहीं कर रहा है कि उनके साथ कोई बहुत अच्छे रिलेशन है, इसलिए सपोर्ट कर रहा है क्योंकि साउथ चाइना सी के अंदर जो चाइनीज एग्रेशन शो हो रहा है और साउथ जो चाइना है लगातार प्रेशर क्रिएट करने की कोशिश कर रहा है ताइवान के ऊपर। ताइवान वो टेरिटरी जिस पर चाइना अपना क्लेम करता है कि हमारा ही देश है, हमारा ही पार्ट है, लेकिन ताइवान ये बोलता है कि हमारे रिलेशन जो है या हम एक डिफरेंट स्टेट है, डिफरेंट कंट्री है। इनके अलावा अगर आप देखेंगे यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडन, उन्होंने इनॉग्रेशन भी किया था तब, और इसमें बताया था कुछ इशू जैसे ह्यूमन राइट्स, ट्रेड डिस्प्यूट और question about China's initial response to the pandemic, ये कुछ इश्यूज हैं। इनके अलावा साउथ चाइना सी को लेकर अमेरिका और चाइना के रिलेशन बिल्कुल अच्छे नहीं है, और चाइना की कह सकते हैं कि साउथ चाइना सी पर दुनिया के बहुत सारे देश, जिनमें कुछ देशों को छोड़ दीजिए, बाकी जो है वो इस मामले में चाइना को बिल्कुल सपोर्ट नहीं करते। United Nation Convention of Sea of Laws भी कहीं ना कहीं चाइना के अगेंस्ट उन्होंने डिसीजन दिया था। इनके अलावा अगर आप देखेंगे, हमने रिसेंटली पढ़ा था कि जो नेवलेनी वाला केस हुआ या रशिया में जो ओपोजिस्ट ओपोजिशन लीडर हैं उसके मामले में कहीं ना कहीं रशिया ने यूएस को क्रिटिसाइज़ किया है कि भाई आप हमारे मामले में डोमेस्टिक अफेयर में इंटरफेयर मत करिए। लेकिन ये मामला केवल डोमेस्टिक अफेयर का नहीं है, ये दुनिया भर के देशों को एक गलत मैसेज भेजा जा रहा है, गलत मैसेज जा रहा है कि आप अपने ओपोनेंट को ही जो है वो डिटेन कर रहे हैं। रशिया की इकोनॉमी पहले ही बहुत सारे सैंक्शन झेल रही है और अगर और ज़्यादा सैंक्शन रशिया पर लगते हैं तो ये रशियन इकोनॉमी के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। इनके अलावा स्कॉटलैंड और इंग्लैंड के बीच में रेफरेंडम को लेकर एक इश्यूज है और स्कॉटलैंड के यहाँ पर आप लीडर देखेंगे ये बोल रहे हैं कि नए सिरे से रेफरेंडम करवाया जाना चाहिए, इनको यूरोपियन यूनियन में रहना है नहीं रहना इसको लेकर भी इश्यूज है, ठीक है। और क्योंकि यूके में जो है दो तीन कंट्री जो है मिलकर यूके को बनाती है, इसमें स्कॉटलैंड है, नॉर्थ आयरलैंड है, वेल्स और इंग्लैंड है, राइट। और इनके अलावा इंडोनेशिया और अभी एक और इशू जो इंडोनेशिया कंट्री लगातार न्यूज़ में है, इंडोनेशिया के बारे में हमने रिसेंटली उसके ज्योग्राफिकल मैप भी पढ़े थे, सुमात्रा, जावा, बोर्निया तीन मेजर आइलैंड है।
इंडोनेशिया ने ईरान के और पनामा इनके टैंकर्स को सीज कर लिया है। उन्होंने कहा कि इलीगल जो है एंट्री कर रहे थे उनकी टेरिटरी के अंदर, वाटर टेरिटरी के अंदर, और ईरान और इंडोनेशिया के बीच में इस तरह का जो इश्यूज है वो कहीं ना कहीं दुनिया के लिए एक अलग तरीके का मैसेज भेजता है। और ईरान जो एक्टिविटीज़ कर रहा है, ईरान पर पूरी दुनिया की नज़र है। तो इस तरह की चीज़ें लगातार न्यूज़ में बनी हुई है और लगातार ये डिस्कशन में आ रही है, तो इन पर ज़रूर नज़र रखिए। लास्ट इन्फॉर्मेशन वर्ल्ड अफेयर के अंदर है, इटली ने लीगल एक्शन की वार्निंग दी है जो फाइजर जैसी कंपनी है कि आप जो है वो डिले कर रहे हैं फाइजर और एस्ट्राजेनेका वैक्सीन को डिलीवरी करने को लेकर या डैमेज जो है वो प्रोडक्ट सप्लाई करने को लेकर वार्निंग दी है कि लीगल एक्शन आपके खिलाफ लिया जा सकता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी आज के The Hindu newspaper में। अब हम पढ़ेंगे क्वेश्चन को, और क्वेश्चन में अगर आप देखेंगे तो हम आज 2017 वाला शुरू करेंगे। आज बिजनेस पेज पर कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं है क्योंकि वहाँ पर बिजनेस रिव्यू करके कुछ चीज़ें आती है। तो क्योंकि 2017 का ये पेपर है, हमें आज शुरू करना है। 2016 तक के पेपर हमने कंप्लीट कर लिए। ये पीडीएफ मैं आपको अवेलेबल करवा दूंगा Telegram पर, और प्लीज़ आज ही डाउनलोड कर लेना क्योंकि फिर 20 दिन बाद ये मिलेगी ही नहीं, ये बहुत ऊपर चली जाएगी, ठीक है। तो आज डाउनलोड कर लेना इसको अच्छे से। और यहाँ पर हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन ये बोल रहा है कि भारत की पार्लियामेंट के कॉन्टेक्स्ट में दो स्टेटमेंट दी गई है, दोनों में से सही कौन सी है, ठीक है। पहला स्टेटमेंट बोल रहा है a private member bill is a bill presented by a member of parliament who is not elected but only nominated by the president of India. यानी एक निजी बिल जो है पार्लियामेंट के अंदर प्रेजेंट किया जाता है वो ऐसे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट एमपी द्वारा किया जाता है जो इलेक्टेड नहीं होता, वो नॉमिनेट किया जाता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया द्वारा, ठीक है। आपको पता होगा प्रेसिडेंट जो है वो ऐसे बारह लोकसभा के अंदर, दो जो है राज्यसभा के, सॉरी उल्टा बोल गया, दो लोकसभा के अंदर बारह जो है राज्यसभा के अंदर नॉमिनेट कर सकता है। दो इंडियो एंग्लो इंडियन के किसके अंदर, लोकसभा के अंदर, और ट्वेल्व जो है वो नॉमिनेट कर सकता है राज्यसभा के अंदर। तो इसमें करेक्ट कर लेना। सेकंड स्टेटमेंट बोल रहा है recently private members bill has been passed in the parliament of India for the first time in history. यानी पहली बार ऐसा हुआ है किसी पार्लियामेंट मेंबर के बिल को भारत की संसद ने पास किया है। तो दोनों स्टेटमेंट गलत है। क्यों? पहले बात, प्राइवेट मेंबर बिल जो होता है, प्राइवेट मेंबर का मतलब होता है ऐसे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो गवर्नमेंट का पार्ट नहीं है, गवर्नमेंट में मिनिस्टर नहीं है। अगर कोई भी इसके अलावा कोई बिल पेश किया जाता है तो प्राइवेट मेंबर बिल ही माना जाता है, चाहे वो सत्ता पक्ष हो चाहे वो ओपोजिशन का हो। तो पहली स्टेटमेंट गलत है। सेकंड बोल रहा है कि पहली बार ऐसा हुआ कि हिस्ट्री में एक्सेप्ट किया जाता है। पहली बात तो प्राइवेट मेंबर के बिल को पास होने की पॉसिबिलिटी थोड़ी कम होती है। हालांकि इंडियन पार्लियामेंट की हिस्ट्री में ये बिल पास कुछ हुए हैं, लेकिन इसमें ऐसा नहीं कि पहली बार हुआ, तो ये स्टेटमेंट भी गलत है। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो डी होगा, यानी दोनों के दोनों स्टेटमेंट गलत स्टेटमेंट है, इनका कोई वास्तविकता से लेना देना नहीं है। दोनों स्टेटमेंट, दोनों इन्फॉर्मेशन इनकरेक्ट है, डी आंसर।
सेकंड क्वेश्चन है, ऋग्वैदिक आर्यन और इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में दो तीन स्टेटमेंट दी गई, उनको बारे में बताया गया कि आप इनमें से किस स्टेटमेंट को सही मानते हैं, किस स्टेटमेंट को आपको लगता है कि सही है। पहला है, Rigvedic Aryan use the coat of mail and helmet in warfare whereas the people of Indus Valley civilization did not leave any evidence of using them. Second statement बोल रही है Rigvedic Aryan knew gold, silver and copper where Indus Valley people knew only copper and iron. Third statement है Rigvedic Aryan had domesticated the horse where there is no evidence of Indus Valley people having been aware of this animal. क्योंकि ये थोड़ा टिपिकल है तो आप हिंदी में भी देख लीजिए। ऋग्वैदिक कालीन लोगों और सिंधु घाटी के लोगों के बीच में अंतर पूछा है संस्कृति के बीच में। पहला स्टेटमेंट बोलता है ऋग्वैदिक कालीन आर्य कवच और सिर स्त्राण, ये हेलमेट के लिए कितना टिपिकल वर्ड यूज किया गया, सिर स्त्राण का उपयोग करते थे, जबकि सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों में इनके उपयोग का कोई साक्ष्य नहीं मिलता। सेकंड स्टेटमेंट बोल रहा है ऋग्वैदिक कालीन आर्यों को स्वर्ण, चांदी और ताम्र का ज्ञान था, जबकि सिंधु घाटी के लोगों को केवल ताम्र और लोहे का ज्ञान था। इनके अलावा यहाँ पर थर्ड स्टेटमेंट बोल रहा है ऋग्वाद ऋग्वैदिक कालीन आर्यों ने घोड़े को पालतू बना लिया था, जबकि इस बात का कोई साक्ष्य नहीं है कि सिंधु घाटी के लोगों को इस पशु की जानकारी नहीं थी। इसका मतलब है आप सीधा थर्ड स्टेटमेंट पे जाएंगे। पहली ये बोल रहे हैं कि ऋग्वैदिक आर्य आर्य जो वो हॉर्सेज का यूज़ करते थे, लेकिन इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोगों के पास कोई एविडेंस ऐसा नहीं है। तो ये स्टेटमेंट सही है क्योंकि हॉर्स के बारे में ज़्यादा जानकारी इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोगों को नहीं था। तो थर्ड स्टेटमेंट सही है, इसका मतलब क्या होगा कि ऑप्शन एक जो ऑटोमेटिकली कट हो जाएगा, थर्ड हंड्रेड परसेंट सही होगा। सेकंड बोल रहा है ऋग्वैदिक आर्यन जो है knew gold, silver and copper where Indus Valley people knew only copper, क्योंकि इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंदर आयरन था ही नहीं, लोहा था ही नहीं, तो ये स्टेटमेंट गलत है, सेकंड गलत होगी, यानी ऑप्शन बी और ऑप्शन डी कट हो जाएगा। तो हमारे पास केवल एक ऑप्शन बचेगा सी, वन एंड थ्री। मैं, मैंने ऑप्शन ए को कट करने को बोला था, एक को कट करने को नहीं बोला था, ये ध्यान रखना। वन एंड थ्री जो है सही है, ठीक है, तो थर्ड सही है, सेकंड गलत है, और अगर थर्ड सही है और सेकंड गलत हो तो हमारे पास केवल एक ऑप्शन बचेगा वन एंड थ्री, राइट। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री है recognition of prior learning scheme है, ये किस बारे में न्यूज़ में रहती है इसके बारे में पूछा गया है। Certifying the skill acquired by construction workers through traditional channel, enrolling the person in university for distance learning program, या reserved some skill jobs to rural and urban poor in some urban uh, सब some public sector undertaking, certifying the skill acquired by trainees under the national skill development programme. तो आप यहाँ पर आप हिंदी में भी देख लेना इसको। तो इसका जो राइट आंसर वो है निर्माण कार्य में लगे कर्मकारों के पारंपरिक मार्गों से अर्जित कौशल का प्रमाणन। ये जो है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर भी है और उसी के अंडर इसको रिकग्निशन भी किया जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर आप देखेंगे, ठीक है, तो इसके बारे में आप पढ़ लेना डिटेल से अगर इंटरेस्टेड हो तो, नहीं हो तो हो सकता है मे बी सवाल पूछे क्योंकि सेम गवर्नमेंट चल रही है, क्वेश्चन का पॉसिबिलिटीज़ है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर है, यहाँ पर बताया गया ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट को इनमें से कौन ज़्यादा कनेक्ट करेगा इकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, सत्यमंगलम, ना नल्लामला फॉरेस्ट, नागरहोल और शेषाचलम बायोस्फीयर रिजर्व। तो पहला जो नल्लामला और शेषाचलम है ये कहाँ आएंगे, आंध्र प्रदेश के अंदर आएंगे, यानी ईस्टर्न घाट में आएंगे, तो कनेक्ट नहीं करेगा, तो बी और डी ऑप्शन काट दीजिए। नागरहोल प्योरली कर्नाटका में है, ठीक है, तो अंदर की साइड है, तो ये अगर आप देखेंगे नागरहोल को मैप में भी आप देखेंगे टेरिटरी है, ये कहीं ना कहीं नागरहोल और वो वो वाला रीजन जो है आप देखेंगे उसके नागरहोल के राइट हैंड साइड और थोड़ा जो ट्राई जंक्शन जो होता है जिसमें कर्नाटका, केरला और जो तमिलनाडु, इनको कहीं ना कहीं कनेक्ट करने के बारे में जो मेजर माना जाता है, तो सत्यमंगलम एक ऐसा है जो दोनों के इकोलॉजिकल कनेक्टिविटी को लेकर काम करता है। तो यहाँ पर इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन से भी आप टिक कर सकते हैं, क्योंकि लास्ट क्वेश्चन हमारे पास और समय थोड़ा कम है, तो लास्ट हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे पांचवा। One of the implication of equality in society is the absence of, यानी सोसाइटी के अंदर इक्वलिटी का मतलब क्या होता है, किस चीज़ की एब्सेंस उसमें होती है, तो इसका जो राइट आंसर होगा प्रिविलेजेस हो गए। हिंदी में देख लीजिएगा क्योंकि समय कम हो रहा है। समाज में समानता के होने का एक निहितार्थ यह है कि उसमें क्या होता है, विशेषाधिकारों का अभाव होता है, विशेषाधिकार नहीं होते, स्पेशल किसी के राइट नहीं होते। हिंदी में प्रिविलेज लिखा गया है, इसलिए बोलता हूँ कि एनसीईआरटी का पढ़ना बहुत ज़रूरी है। ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है जो एनसीईआरटी में लिखा गया है। तो आज के द हिंदू न्यूज़पेपर के पूरे एडिशन में इतना ही, उम्मीद करेंगे आपको पसंद आएगा और प्लीज़ क्वेश्चन को ज़रूर कमेंट करिए। थैंक यू ऑल, जय हिंद।